नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर साइफी आरसी वाला, मैं सीनियर काडेक सरजन नाराणा हॉस्पिटल जैपुर में काम करता हूँ इन दिनों लॉक्डाउन के दिनों में ये हुआ है कि मैंने हमने कुछ पेशन यहां से ऑपरेशन करके घर बेजे हुए है लेकिन वो घर से वापस हमारे हॉस्पिटल में आ नहीं पाये फॉल्ल अप के लिए तो उनके लिए मैं कुछ सला देना चाहूंगा तो सबसे पहले जो चीज़ है जब वो यहां से डिस्चार्ज हुए उसके बाद उनके मन में कुछ दुविदाय हुई होंगी जरूर से तो एक के बाद एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा पहला पॉइंट है उनकी जखम को लेके कई बार उनको यह दिक्कते आती है कि ड्रेसिंग करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए यह सब तो ड्रेसिंग करने की बजाए जखम को खुली रखनी चाहिए और उस पे सबेरे साम बिटा दिन लगाना चाहिए जब तक टाके निकल जाते हैं टाके निकलने के बाद उसको सिर्फ बिटा दिन से साफ किया जाए सबेरे शाम यह हुई जखम के बारे में बाद जखम दोनों तरफ हो सकती है जिनका bypass surgery हुआ है उनको छाती पे जखम होती है और पैरो पे जखम होती है ठीक हो जाती है और कोई परिशानी नहीं रहती जिन लोगों को टाकों में से थोड़ा सा गिलापन रहा हो या रेडिशने लालाश स्वेलिंग सी रही हो उन लोगों ने अपने डॉक्टर से परामर्ष कर लेना चाहिए और हमें आस्पिटल से संपर्ख करना चाहिए यह हो गई जखम की बात दूसरी बात होती है दवया कैसी लेनी और कब तक लेनी इन दवयों में से कुछ दवया दी गई है उसे एंटिबायिक कहते है उसे बंद करना चाहिए जो दवया चालू रखनी है उसके नाम मैं आम तोर पर मोटे मोटे तरीके से बता देता हूँ एक तो है इकोस्पोरिन और उसके साथ क्लोपिडग्रेल यह बंद नहीं करनी है दूसरी दवय है स्टैटिंस चाहे वो अटारवो स्टैटिन हो रोजूवो स्टैटिन हो इसे भी बंद नहीं करना चाहिए और तीसरी दवय है मैट एकसल किया या बिटा ब्लॉकर जो हाई इसमेड़ के मरीजों को भी दिया जाता है तो यह थीन दवय बिल्कुल बंद नहीं करनी इसके अलावा अगर आपको नीन नहीं आती तो नीन आने की जो दवय दी है वह आप ले सकते हो इसके अलावा और पेट साफ करने की दवय दी है अगर आपको कॉनस्टिपेशन है य जिनकी बाइपस सरजरी हुए है अब वो मरीज है जिनको वाल रिप्लेस हुआ है वाल रिप्लेसमेंट वालो को भी एंटिबाइटिक दिया जाता है जो बंक कर देते हैं हम साथ या दस दिन में उसके बाद जो उन्हें कमपलसरीली दवाई लेनी है अनिवारी आए उनके लि नए तो इनमें थ्रॉम्बस या खून के गटे बंद सकते हैं जो उनका बंद कर सकते हैं या ब्रेन में जा सकते हैं इसलिए इन्हें खून पतला करने की दवाई देना जरूरी है लेकिन इसके साथ साथ जब खून पतला करने की दवाई देते हैं तो एक टेस्ट होती है कि खहुन कितना पतला हुआ वो जानने के लिए उस टेस्ट को कहते है आएनर अगर आप आएनर आसानी से करवा सकते हो तो आपको करवा लेना चाहिए अगर नहीं भी करवा सकते हो तो ये जो दो दो दोई दी है वारफेरिन अथ्वा ऐसी ट्रूम ये दोनों में से एक दवई आपको लिखी है, वो आपने चालू रखना है और जो डोस में दिये वो चालू रखना है, उसे बंद नहीं करना, इसके साथ साथ इकोस्पोरिन भी दी गई होंगी वाल के मरीजों को, तो वो दवई है आपने चालू रखना है और बंद नहीं करना अपने आप में, दवई ख जानना है, पता कैसा चले कि खून पतला हो गया, वो ऐसे पता चलेगा कि आपके नाक में से खून निकलेगा, या दात में ब्रश करते समय एक्सेसिवली खून निकलेगा, जादा निकलेगा, महावरी जादा हो रही है, ऐसे स्थीति में जब खून पतला होता है तो ब्लीडि की अब दूसरी बात आती है कि कुछ symptoms होते है जो घर जाने के बाद कुछ लक्षन होते है मरीज को ऐसा लगता है कि उसे कुछ problem है तो वो कुछ symptoms के बारे में मैं आपको बताऊंगा एक है खांसी आना ये काफी common है symptoms operation के बाद कई लोगों खांसी आती है तो वो खांसी की common symptoms है जहां जखम होती है वहाँ पेन होता है तो इसके लिए अगर फीवर नॉर्मली जादा नहीं आता नाइंटी नाइन हंडर्ड तक का रहता है तो आप परसिटेमॉल की गोली ले सकते हो जो हमने अलरेडी प्रिस्क्राइब करके दी है दो दिन में दो से चार बार परसि आराम आएंगा तो यह हो गई और एक जो बात है वो है शौटनेस ऑफ ब्रेथ या कि सांस फुलना जैसी आप घर जाते हो कई लोग कहते हैं कि हमें थोड़ा भी चलते है या उटते है तो सांस फुलती है यह नॉर्मल है सांस फुलना क्योंकि स्टैमिना कम हो जाता है इसल लिए वो ब्लड कम होने के कारण भी सांस फुलती है अब इसका इलाज क्या है सांस फुलने के कारण दो बता दिया इसका इलाज यह है कि आप दिन में जो भी काम करना है उटना है या बैटना है काम करने से पहले आप दस बार लंबी सांस लो और छोड़ो और फिर उठो औ अपना काम करो तो आपको सांस नहीं भुल जाते हो, oxygen deficit create हो बॉड़ी में और उसलिए वो सांस भूलता है, तो कोई भी काम करने से पहले, कोई भी चलने गुमने से पहले, आप बैठे बैठे दस बार लंबी सांस लो और छोड़ो और फिर उटके चलो तो आपको सांस नहीं वरेंगा जो most common complaint auric है, especially bypass patient आपके लिए जहां से पैरों से नाड़ी निकाली जाती है, उनको पैरों में सोजिश होती है वो डर जाते हैं कि हमारे पैरों में सोजिश है, तो यह सोजिश भी नॉर्मल है, क्योंकि नाड़ी निकाली है, वहाँ जखम है, उसलिए सोजिश आती है तो इसके लिए क्या करना है, पैर लटका के नहीं बैठना, पैर लटकाने से यह सोजिश आती है, तो जब कभी भी आप सोफे पे बैठे या चैर पे बैठे, तो सामने स्टूल रखो और स्टूल के उपर पैर को रेस्ट करो इसके अलावा जब आव रात को सोते हो, तो दो तो किये अपने पैर के नीचे रखो, ताकि वह सोजिश चली जाए, यह दीरे दीरे यह सोजिश अपने आप ही चली जाती है, एक से देड़ महने में, तो इसे गबराने की कोई जरुवत नहीं है अब बात होई खाने पीने की, क्या खाना पीना चाहिए, सब कुछ खाना पीना चाहिए, पहले तीन महने में कोई रेस्टिक्शन्स नहीं है, देशी गी अपने रोटी पे चोपड़ के खा सकते हो, क्योंकि देशी गी में कुछ अच्छे तत्व भी है, जिससे आपकी जख अच्छी कम खा सकते हो, लेकिन इतना भी कम नहीं करना कि आपको खाना ही ना खाये जाए आप से, क्योंकि खाना बहुत जरूरी है, कई मरीज का सरजरी के बाद के बाद के टावालिक फेज में चले जाते हैं, उनका वेट लॉस बहुत तेजी से होता है, उसलिए उनके लि दवई चालू है, तो उसी तरीके से ब्लड शुगर रेगुलरली चेक करो, और डायबेटिक की दवई अपने डॉक्टर से सला के अनुसार लो, अगर आपको ब्लड प्रेशर की दवई चालू है, तो आप ब्लड प्रेशर की दवई चालू रखे, ब्लड प्रेशर मेजर क जिससे हमारे जोड जो है, वो stiff ना हो, अकड ना जाये, जोड ना अकड़े उसलिए हमें क्या करना चाहिए, उसे एक simple तरीका है कि जितने भी हमारे शरीर में जोड है, चाहे shoulder हो, elbow हो, wrist joint हो, hip joint हो, knee joint हो, ankle हो, या neck हो, कोई भी joint है हमारे शरीर में, जितने भी joint है, सब को हला ल के लिए हला लेना चाहिए, हलाते रहो, movement करते रहो, उस joint पर, चाहे किसी भी तरीके की movement हो, आप हर joint पर movement करो, ताकि इससे stiffness नहीं होंगी आपको, और exercise भी होंगी साथ में, इतनी भी exercise मत करो, कि आपको चाहती में दर्द हो है, या सांस फुल है, हलके से सांस फुल है, पर आपको exercise बंद करनी है, इतनी ही exercise करनी है, और दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको और कोई परिशानी हो, तो आप हमें hospital में संपर कर सकते हो, धन्यवाद.